नमस्कार, Hindipedia Channel में आप सभी का एक बार फिर से अभिनंदन। दोस्तों, आज हम पाठ 16 के भावार्थ लेकर उपस्थित हुए हैं। जैसा कि परीक्षाएं आपके नज़दीक हैं, इसलिए हम चाहते थे कि अभी हम भावार्थ पर वीडियो बनाएं, तब तक आप लोगों के कमेंट भी पढ़े और कमेंट में आप लोगों ने भावार्थ के लिए वीडियो मांगा भी है कि सर आपने प्रश्न अभ्यास सोल्यूशन तो दे दिया है, भावार्थ पर कोई वीडियो बनाकर हमें दीजिए। तो आइए आज भावार्थ पर हम वीडियो लेकर उपस्थित हुए हैं। आशा है कि यह वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। यदि वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी करिएगा, ताकि मेरा मनोबल और अच्छा हो और आपके लिए और अच्छे अच्छे वीडियो हम लेकर उपस्थित हों। आइए शुरू करते हैं भावार्थ। भावार्थ में दोस्तों सबसे पहले हमें लेखक परिचय पढ़ लेना है। लेखक परिचय क्या है? सज्जाद जहीर आधुनिक उर्दू कथा साहित्य की प्रमुख लेखिका मानी जाती हैं। आधुनिक उर्दू कथा साहित्य की अगर कहें तो प्रमुख लेखिका मानी जाती हैं। उनका जन्म 15 फरवरी सन 1917 ईस्वी में राजस्थान के अजमेर में हुआ था। बीए तक की शिक्षा घर पर रहकर ही प्राप्त की। विवाह के बाद उन्होंने इलाहाबाद विश्वविद्यालय, इलाहाबाद विश्वविद्यालय को पूर्व का ऑक्सफोर्ड भी कहा जाता है। अब तो केंद्रीय विद्यालय है, लेकिन पहले यह पूर्व का ऑक्सफोर्ड के नाम से प्रसिद्ध था। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से इसकी तुलना की गई थी। तो इलाहाबाद विश्वविद्यालय से एमए उर्दू की परीक्षा पास की। सन उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में वे अजमेर से लखनऊ आकर करामत हुसैन गर्ल्स कॉलेज में, कहाँ पर? लखनऊ में गर्ल्स कॉलेज में अध्यापन कार्य करने लगी। सन 1965 ईस्वी में उनकी नियुक्ति सोवियत सूचना विभाग में हुई। उनकी नियुक्ति कहाँ हुई? सोवियत सूचना विभाग में हुई। उन्हें सोवियत भूमि नेहरू पुरस्कार प्राप्त हुआ। उत्तर प्रदेश से उन्हें उर्दू अकादमी पुरस्कार सम्मानित किया गया। उर्दू अकादमी पुरस्कार से भी उन्हें सम्मानित किया गया। उन्हें अखिल भारतीय लेखिका संघ अवार्ड से अलंकृत किया गया, सम्मानित किया गया। अंततः 18 दिसंबर उन्नीस सौ उन्यासी, उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी को उनका अंतकाल हो गया, वह मृत्यु को प्राप्त हुई। प्रमुख रचनाएं अगर उनकी बात करें तो रजिया सज्जाद जहीर की मूलतः उर्दू की कहानी लेखिका हैं। उनका उर्दू कहानियों का संग्रह जर्द गुलाब, जर्द गुलाब कहानियों का एक संग्रह है जिसमें उनकी समस्त कहानियां संग्रहित हैं। साहित्यिक विशेषताएं श्रीमती रजिया सज्जाद जहीर जी का आधुनिक उर्दू कथा साहित्य में महत्वपूर्ण स्थान है। उनकी साहित्यिक विशेषताएं क्या हैं? उनका कथा साहित्य में, उर्दू कथा साहित्य में, आधुनिक उर्दू कथा साहित्य में महत्वपूर्ण स्थान है। उन्होंने कहानी और उपन्यास दोनों लिखे हैं।
उन्होंने उर्दू में बाल साहित्य की रचना भी की है। अपनी रचनाओं में लेखिका ने बाल मनोविज्ञान के बाल मनोविज्ञान के अनेक सुंदर चित्र अंकित किए हैं। उनकी कहानियों में सामाजिक सद्भाव, धार्मिक सहिष्णुता और आधुनिक संदर्भों में बदलते हुए पारिवारिक मूल्यों को उभारने का सफल प्रयास मिलता है। उन्होंने अपनी अनेक कहानियों में समकालीन सामाजिक, धार्मिक, पारिवारिक आदि विसंगतियों और विडंबनाओं का अनूठा चित्रण किया है। सामाजिक यथार्थ और मानवीय गुणों का सहज सामंजस्य उनकी कहानियों की महत्वपूर्ण विशेषता है। उनकी कहानियां मानवीय संवेदनाओं से ओतप्रोत हैं, मानवीय संवेदनाओं से लबलब हैं, ओतप्रोत हैं। इसी तरह से इस कहानी में नमक में लेखिका ने भारत पाक विभाजन के पश्चात सरहद के दोनों ओर विस्थापित पुनर्वासित लोगों के दिलों को टटोलते हुए उनका मार्मिक वर्णन किया है। इसी प्रकार अनेक कहानियां मानवीय पीड़ाओं का सजीव और मार्मिक चित्रण प्रस्तुत करती हैं। अगर लेखिका की भाषा शैली देखें तो भाषा शैली जो है सहज, सरल और मुहावरेदार है। वे उर्दू भाषा की श्रेष्ठ लेखिका हैं। और दोस्तों, आपको पता होना चाहिए उर्दू की जो भी लेखक और लेखिका है उनकी वाणी बहुत ही सहज और सरल और मुहावरेदार होती है। तो उनकी कुछ कहानियाँ देवनागरी लिपि में लिखी जा चुकी हैं। उनकी कहानियों में उर्दू के साथ साथ अरबी, फारसी आदि अनेक भाषाओं के शब्द भी मिलते हैं। मुहावरों के प्रयोग से उनकी भाषा में रोचकता उत्पन्न हुई है। वस्तुतः श्रीमती रजिया सज्जाद जहीर उर्दू कथा साहित्य की एक महान लेखिका हैं। उनका उर्दू कथा साहित्य में महत्वपूर्ण योगदान है। अगर उनका योगदान देखें तो महत्वपूर्ण योगदान है। पाठ परिचय की बात कर लेते हैं तो पाठ परिचय में क्या आएगा कि नमक कहानी भारत पाक विभाजन के बाद दोनों देशों के विस्थापित, अर्थात जो दोनों देश के लोग हैं जो यहाँ से वहाँ गए या वहाँ से यहाँ आए, पाकिस्तान गए और पाकिस्तान से हिंदुस्तान आए, विस्थापित लोगों के जिन्हें अपना घर बार छोड़कर दूसरी जगह घर बनाना पड़ा, दूसरी जगह ठिकाना बनाना पड़ा, ऐसे विस्थापित लोगों के दिलों को टटोलती मार्मिक कहानी है रजिया सज्जाद जहीर की नमक शीर्षक कहानी। भारत और पाकिस्तान, भारत पाक विभाजन के बाद सरहद के दोनों तरफ के विस्थापित पुनर्वासित जनों के दिलों को टटोलती एक मार्मिक कहानी है।
दिलों को टटोलने की इस कोशिश में अपने पराये देश परदेश की कई प्रचलित धारणाओं का सवाल खड़े किए गए हैं। सवाल क्या किए गए हैं? खड़े किए गए, अर्थात प्रश्न खड़े किए गए हैं। विस्थापित होकर आई सिख बीबी जो पाकिस्तान से हिंदुस्तान आई है, विस्थापित होकर आई सिख बीबी आज भी लाहौर को ही अपना वतन मानती है। लाहौर से आई है हिंदुस्तान और दिल्ली में है, अपना वतन लाहौर को ही मानती है, अपना वतन मानती है। और सौगात के तौर पर, सौगात के तौर पर वहाँ का नमक लाए जाने की फरमाइश करती है, वहाँ से नमक भी मंगाने की फरमाइश इच्छा रखती है। कस्टम अधिकारी नमक ले जाने की इजाज़त नहीं देते हैं क्योंकि वहाँ से नमक लाना रोक है, जिले के जिसे ले जाना गैरकानूनी है। दिल्ली को अपना वतन बताता है। इसी तरह भारतीय कस्टम अधिकारी सुनील दास गुप्ता का कहना है, सुनील दास गुप्त जो है उनका कहना है कि मेरा वतन ढाका है। मेरा वतन कहाँ है? ढाका है। राष्ट्र राज्यों की नई सीमा रेखाएं खींची जा चुकी हैं, राष्ट्रों के बीच में एक नई सीमा खींची जा चुकी है और मजहबी आधार पर लोगों ने इन रेखाओं के उधर अपनी जगहें मुकर्रर कर चुके हैं। इसके बावजूद जमीन पर खींची गई रेखाएं उनके अंतर्मन तक नहीं पहुंच पाई हैं, उनके अंतर्मन में वो रेखाएं नहीं हैं। आज भी वह एक दूसरे से उतना ही प्रेम करते हैं, अपनी जमीन से उतना ही लगाव रखते हैं। इसीलिए लेखिका ने यहाँ लिखा है कि उनके अंतर्मन तक ये रेखाएं नहीं पहुंच पाई हैं, नहीं खींची जा चुकी हैं। अगर शब्द व्याख्या देखें, पाठ में जो शब्द छवि है, शब्द व्याख्या की बात करें तो उम्दा शब्द आया है अच्छा, नफीस शब्द आया है सुरुचिपूर्ण, और रुखसत, रुखसत शब्द जो उर्दू में बहुत बोला जाता है विदा, रुखसत करना, विदा करना, रुखसत। इसी तरह साडा हमारा। इसी तरह अगले शब्द की तरफ चले, हिस्से बखरे बंटवारा, हिस्से बखरे बंटवारा। मुरौवत संकोच करना। अदीब, अदीब कहते हैं साहित्यकार। लबो लहजा बोलचाल का तरीका। नवाज सम्मानित करना। इसी तरह सौगात भेंट। अजीज प्रिय, जो बहुत प्रिय होता है उसे अजीज कहते हैं, नजदीकी। बाजी, बाजी जो शब्द है यहाँ दीदी, बाजी कहते हैं, बाजी दीदी। दोहर शब्द है कपड़े को दोहरा कर सिली गई चादर, दोहर।
या लिहाफ जो हम ओढ़ते हैं। इस तरह से जो शब्द व्याख्या है, पाठ में प्रसिद्ध शब्द हैं, उनकी व्याख्या इस तरह से थी। और अगर अब व्याख्या की बात करें, पाठ की व्याख्या की बात करें, तो नमक कहानी रचिया सज्जाद जहीर द्वारा रचित कहानियों में श्रेष्ठ कहानी है। यह भारत पाक विभाजन के बाद सरहद के दोनों तरफ के विस्थापित लोगों के दिलों को टटोलती एक मार्मिक कहानी है। दिलों को टटोलने की इस कोशिश में उन्होंने अपने पराये प्रदेश की कई प्रचलित धारणाओं पर सवाल खड़े किए हैं। विस्थापित होकर आई सिख बीबी आज भी लाहौर को ही अपना वतन मानती है। सौगात के तौर पर वहाँ का लाहौरी नमक ले जाने की फरमाइश रखती है। लाहौरी नमक। सफिया का बड़ा भाई पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा पुलिस अफसर है। सफिया का बड़ा भाई पाकिस्तान पुलिस अफसर है। सफिया के नमक को ले जाने पर वह उसे गैरकानूनी बताता है, लेकिन सफिया वहाँ से नमक ले जाने की जिद करती है। वह नमक को एक फलों की टोकरी में डालकर कस्टम अधिकारियों से बचना चाहती है। सफिया को विस्थापित सिख बीबी याद आती है, जो अभी भी लाहौर को अपना वतन मानती है। अब भी उनके हृदय में अपने लाहौर का सौंदर्य समाया हुआ है। सफिया भारत आने के लिए फर्स्ट क्लास के वेटिंग रूम में बैठी थी। वह मन ही मन में सोच रही थी कि उन्हें किन्नुओं की टोकरी में नमक है, यह बात केवल वही जानती है, लेकिन वह मन ही मन कस्टम वालों से डरी हुई है। कस्टम अधिकारी सफिया को नमक ले जाने की इजाज़त देता है तथा दिल्ली को अपना वतन बताता है तथा सफिया को कहता है कि जामा मस्जिद की सीढ़ियों को मेरा सलाम कहिएगा और उन खातून को यह नमक देते वक्त मेरी तरफ से कहिएगा कि लाहौर अभी तक उनका वतन है और दिल्ली मेरा, तो बाकी सब रफ्ता सफ्ता ठीक हो जाएगा। रेल में सवार होकर सफिया पाकिस्तान से अमृतसर पहुंची। वहां भी उसका सामान सामान जो है उसके साथ कस्टम वालों ने चेक किया। भारतीय कस्टम अधिकारी सुनील दास गुप्त ने सफिया को कहा कि मेरा वतन ढाका है और उसने यह भी बताया कि जब भारत पाक विभाजन हुआ था तभी वे भारत में आए थे। इन्होंने भी सफिया को नमक अपने हाथ से सौंपा। इसे देखकर सफिया सोचती रही कि किसका वतन कहाँ है। इस कहानी के माध्यम से लेखिका ने बताया है कि राष्ट्र राज्यों की नई सीमा खींच रेखाएं खींची जा चुकी हैं। राष्ट्र और राज्यों के बीच में जो राष्ट्र के भारत और पाकिस्तान के बीच में एक बॉर्डर लाइन बनी हुई है, नई सीमा रेखा खींची जा चुकी है और मजहबी आधार पर लोग इन रेखाओं के इधर उधर अपनी जगहें मुकर्रर कर चुके हैं, अपनी जगहें बना चुके हैं। इसके बावजूद जमीन पर खींची गई रेखाएं उनके अंतर्मन तक नहीं पहुंच पाई हैं। इस तरह से इस पाठ की व्याख्या यहीं समाप्त करते हैं। आज के लिए इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि इसी तरह आपके सिलेबस से, आपके पाठ्यक्रम से नए नए वीडियो लेकर उपस्थित होते रहें, जिसका नोटिफिकेशन भी आपको समय से मिलता रहे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।